नमस्कार साथियों, आप सभी कैसे हो? मैं आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। साथियों, post office requirement 2022 बड़ी बम्पर भर्ती आई है अंठानवे हज़ार तिरासी की, जो 10th और 12th पास वालों के लिए बड़ी भर्ती है। MTS postman and mail guard vacancy निकाली गई है, जो आप स्क्रीन पर देख सकते हो। साथियों, अभी आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को अभी subscribe करें, पास में दिए हुए बेल आइकन पर क्लिक करें जिससे आपको जानकारी मिल सके। आप इसे subscribe जल्दी से जल्दी करें और आप हमसे टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हो। आप स्क्रीन पर देखते जाओ post office में कौन सी भर्ती किस तरीके से निकाली गई है और कब से फॉर्म अप्लाई होंगे, मैं आपको पूरी जानकारी यहाँ पर दे सकता हूँ। बड़ी भर्ती की खबर सामने आ रही है। यहाँ पर India post office से भर्ती निकाली गई है, post office requirement. आप देख सकते हो अलग-अलग अलग-अलग स्टेटों में अलग-अलग पोस्ट निकाली गई हैं, यानी कि एपी सर्कल यानी आंध्र प्रदेश सर्कल की पोस्टमैन की बयासी सौ नवासी, मेल गार्ड की एक सौ आठ, एमटीएस की ग्यारह सौ छियासठ, असम में नौ सौ चौंतीस, तिहत्तर, सात सौ सैंतालीस। ऐसी अलग-अलग स्टेट की बात की जाए तो बिहार में, छत्तीसगढ़ में, दिल्ली में, गुजरात में, हरियाणा में, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, झारखंड, कर्नाटक, केरला, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, एनी सर्किल, उड़ीसा, पंजाब, राजस्थान, तमिलनाडु, तेलंगाना, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल, इन सभी में तेईस तेईस स्टेटों में भर्ती निकाली गई है। और अलग-अलग पोस्टें, टोटल पोस्टों की बात की जाए तो टोटल पोस्टों में पोस्टमैन, पोस्टमैन की उनसठ हज़ार निन्यानवे और मेल गार्ड की चौदह सौ, मेल गार्ड की चौदह सौ पैंतालीस और एमटीएस की बात की जाए तो सैंतीस हज़ार पाँच सौ उनतालीस पदों पर भर्ती निकाली गई है। और जिसकी सैलरी आप देख सकते हो स्क्रीन पर अठारह हज़ार से अठारह हज़ार से इक्यासी हज़ार तक आपको सैलरी मिलेगी। हाँ जी, अठारह हज़ार से इक्यासी हज़ार आपको सैलरी मिलेगी। सबसे बड़ी बात यह है कि सिलेक्शन प्रोसेस ओनली मेरिट के, मेरिट के बेसिस पर होगा, यानी कि कोई भी एग्जाम नहीं होगा, ना तो रिटर्न ना इंटरव्यू, कोई भी एग्जाम नहीं होगा आपका, सीधी ऑन द मेरिट बेसिस भर्ती होगी। ये आपके लिए बड़ी खबर है, 10th और 12th पास वालों के लिए बड़ी खबर है, ग्रेजुएशन के लिए भी है, लेकिन 10th और 12th वाले पास, पास वालों के लिए कोई भी एग्जाम नहीं देना होगा, सीधी ओनली आपकी मेरिट के अनुसार, मेरिट बेसिस पर भर्ती निकलेगी, यानी 10th और 12th की मार्कशीट के अनुसार। इसमें मिनिमम एज अठारह ईयर्स, मैक्सिमम एज चालीस, चालीस ईयर्स है और एज रिलैक्सेशन एप्लीकेशन के अनुसार मिलेगा। और जनरल ओबीसी, जनरल ओबीसी को सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस पे करनी होगी और एससी एसटी वालों को लिए नील फीस है, कोई भी पेमेंट नहीं करना, फ्री है उनके लिए। पेमेंट मोड ऑनलाइन होगा, आप credit card, debit card, net banking किसी से भी पे कर सकते हो।
एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो candidate should have pass tenth twelfth graduate from recognised board और यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूट, यानी कि इस भर्ती के लिए एजुकेशन 10th 12th और ग्रेजुएट यानी किसी भी यूनिवर्सिटी या बोर्ड से मान्यता प्राप्त हो, यानी 10th और 12th वालों ग्रेजुएट के लिए बड़ी भर्ती है ये। पोस्टमैन में India post office में निकली हुई है। इसको how to apply for post office requirement 2022, आप इसको कैसे कर सकते हैं अप्लाई, देखिए मैं आपको बता दूं दोस्तों, इस एप्लीकेशन फॉर्म की स्टार्टिंग डेट सितंबर 2022 और last date for apply on apply online October 2022। साथियों यहाँ पर यानी कि सितंबर और अक्टूबर के बीच में फॉर्म चालू होंगे आपके, सितंबर के और अक्टूबर के बीच में। अक्टूबर लास्ट डेट होगी उसकी, अक्टूबर महीना लास्ट डेट होगा और ये दिसंबर जनवरी में एग्जाम कराने की इसकी पूरी संभावना है। जैसे ही इसका रिक्वायरमेंट आएगा मैं आपको सबसे पहले इस चैनल पर बता दूंगा। सितंबर अक्टूबर में आने की पूरी पूरी संभावना है, जल्दी आने वाली है भर्ती है सितंबर अक्टूबर में। हाँ जी साथियों, दिसंबर जनवरी में एग्जाम होने की संभावना है, इसलिए आप थोड़े अपने जो डॉक्यूमेंट है उनको तैयार रखिए और जैसे ही ये भर्ती रिक्वायरमेंट, जैसी notification post office से डाला जाएगा, जैसे मैं आपको इस चैनल पर डाल दूंगा, आप इसको पूरी जानकारी अब इस चैनल के माध्यम से आपको मिल जाएगी। धन्यवाद।